हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? स्वागत है आप सबका मेरे चैनल में। फ्रेंड्स, आज मैं आपको मछली का सब्ज़ी बनाना दिख, सिखाऊँगी। ये मैं आज बनाई हूँ मछली का सब्ज़ी। सो मैं कैसे बनाती हूँ आपको दिखाती हूँ। ये बन गया मेरा सब्ज़ी और मैं ये कैसे बनाई हूँ, कैसे तैयारी की, सब आपको डिटेल में बताऊँगी। तो दिखने में देखिए कितना यम्मी लग रहा है मेरा मछली का सब्ज़ी, जो इसे आप फ़िश भी बोलते हैं। तो हम लोग तो यहाँ मछली ही बोलते हैं। तो ये चलिए मैं बताती हूँ इसे कैसे बनाई मैं। सबसे पहले मैंने यहाँ एक किलो मछली लिया है, उसे मैंने धो के साफ़ कर लिया है और उसमें मैं नमक डालूँगी और हल्दी डालूँगी उसमें। मछली को धो के उसमें नमक हल्दी डालना ज़रूरी होता है ताकि ये नमक जो है अंदर तक जाए और हल्दी से थोड़ा कलर आता है। और इन सबको अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए नमक हल्दी को, ताकि सभी में नमक और हल्दी ढुक जाए। इसमें नमक ढुक जाने से इसमें टेस्टी लगता है। आप फ्राई भी खा सकते हो ऐसे। तो मैं इस सारे मिक्स कर ली हूँ और मेरा इधर तेल गरम हो गया कढ़ाई में। तो मैं एक एक करके सारे मछली को फ्राई कर लूँगी। इसे ध्यान से कढ़ाई में डालिए ताकि आपको छींटा ना पड़े तेल का। देखिए मैं अच्छे सब डाल रही हूँ धीरे धीरे। मुझे मछली बहुत ज़्यादा ही पसंद है। मैं मछली बहुत पसंद करती हूँ बहुत। चिकन नहीं खाती, मीट भी नहीं खाती हूँ, बट मछली मुझे बहुत ही पसंद है। सो मेरा देखिए थोड़ा थोड़ा फ्राई हो गया है, मैं इसे पलट दूँगी। इसे पलट पलट के पूरा अच्छी तरह से भूनना है। पूरा जब तक डार्क ब्राउन ना हो जाए तब तक आप भूनते रहिए इसे कड़ा करके। मैं तो ऐसे ही भूनती हूँ, पूरा कड़ा करके लाल हो जाता है जब पूरे ब्राउन कलर का हो जाता है तब तक मैं भूनती हूँ। और ये मेरा एक साइड पक गया है, मैं फिर इसे पलटा दूँगी। इसे दोनों साइड उलट पलट के आपको अच्छी तरह से भून लेना है तेल में। और ये याद रखिए कि आपको तेल में जो जो कढ़ाई में आप तेल डालोगे उस तेल को ज़्यादा गर्म होने देना है। कम अगर गर्म होगा आप उसमें मछली डालोगे तो वो चिपक जाएगा कढ़ाई में। तो मेरे यहाँ पे फ्राई हो गया है मछली। देखिए कितना ब्राउन करके फ्राई की हूँ मैं। ऐसे ही सारा फ्राई करना है। अब मैं एक एक करके सब निकाल लूँगी।
मछली आप जब तक ज़्यादा फ्राई ना करोगे अच्छा नहीं लगता। थोड़ा फ्राई करने से, ज़्यादा फ्राई करने से अच्छा लगता है। तो मेरा ये देखो सब हो गया है फ्राई। अब मैं एक एक करके सब निकाल लूँगी और बाकी बचे हुए जो भी है सब मैं फ्राई कर लूँगी। मैं आज ज़्यादा बनाई हूँ क्योंकि मेरे घर में गेस्ट आने वाले हैं, इसलिए मैं ज़्यादा बनाई हूँ आज। ध्यान से करना है आपको, नहीं तो आपको तेल का छींटा पड़ जाएगा तो मुश्किल हो जाएगी। ये देखिए मेरा सब फ्राई हो गया है। अब मैं मसाले की तैयारी करूँगी। तेल को, तेल तो ऑलरेडी गर्म ही है, उसमें मैं पाँच फोरन डाल दूँगी। पचफोरन डाल के थोड़ा सा उसे भून लीजिए पचफोरन को। फिर अब मैं उसमें प्याज डाल दूँगी। उसके बाद मैं दो हरी मिर्च इसमें डालूँगी कट करके। ये देखिए दो हरी मिर्च है, इसे मैंने कट कर, इसे मैं कट कर लूँगी और उसमें डाल दूँगी। और प्याज प्याज को आपको ब्राउन होने तक भूनना है। ये देखिए मेरा प्याज जो है ब्राउन हो गया है, भुना गया है। अब मैं इसमें मसाले डालूँगी। मसाला में मैंने ये सरसों जो है, सरसों और लहसुन को पीस लिया है, पीस लूँगी अभी। ये देखिए मैं पीस ली हूँ, सरसों और लहसुन है इसमें। अब मैं इसमें कटे हुए आलू इसमें डाल दूँगी। ये आलू को थोड़ा लंबा लंबा काटा जाता है, मछली में डाले हुए जो आलू डालते हैं उसे थोड़ा लंबा ही काटना पड़ता है। और आलू मेरा थोड़ा फ्राई हो गया है। अब मैं इसमें मसाले ऐड करूँगी, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, हल्दी पाउडर और लाल मिर्च पाउडर सब मैं डाल दूँगी इसमें। आलू को थोड़ा फ्राई करने देना है आपको। सारे मसाले डाल दी मैं। अब जो सरसों और लहसुन पीस के रखी थी उसे भी मैं डाल दी। आप चाहो तो सरसों डाल के बनाओ या फिर ऐसे ही बना सकते हो, जिनको सरसों नहीं पसंद वो ऐसे ही बना देते हैं। मैं थोड़ा पानी डाल दूँगी ताकि मेरा मसाला जो है अच्छी तरह से भुन जाए। मसाला कच्चा नहीं होना चाहिए। जब तक आप मसाला को ठीक से भूनोगे नहीं, सब्ज़ी में स्वाद नहीं आता है। इसलिए मसाला को अच्छी तरह से भुनना ज़रूरी है। अब मैं इसमें नमक डाल दी।
मछली जो फ्राई की तो मेरा कढ़ाई पूरा जल गया है। ऐसा होता है, मछली को फ्राई करने से कढ़ाई जल जाता है। और मैं एक टमाटर को कट करके डाल दूँगी इसी में। फ्रेंड्स, ये सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनता है। आप चावल के साथ खाओ, गरम गरम चावल के साथ इतना टेस्टी लगता है आपको। मतलब हम लोग तो ये ये मछली बनता है तो हम लोग बाकी कुछ सब्ज़ी नहीं बनाते हैं, दाल भी नहीं बनाते हैं, इसी के रस के साथ मतलब झोल के साथ हम लोग खा लेते हैं। सो चावल के साथ बहुत ही टेस्टी लगता है ये सब्ज़ी। अब मसाला को अच्छी तरह से भूनिए ताकि ये कच्चा ना रहे। अब देखिए मसाले से मेरा तेल छोड़ने लगा है तो मसाला मेरा भुना गया तो अब मैं इसमें पानी डालूँगी। आप जितना मछली बना रहे हो, जितना हिसाब से बना रहे हो, जितने लोगों के लिए बना रहे हो, इसी हिसाब से आप सब्ज़ी में पानी डालें। मतलब अगर ज़्यादा लोगों के लिए बना रहे हो, ज़्यादा मछली बना रहे हो तो आप थोड़ा ज़्यादा पानी दें और कम बना रहे हैं तो आप कम ही दें। हम लोग तो इसमें ग्रेवी वाला ही मतलब बनाते हैं तो हम लोग इसे झोल वाला ही बनाते हैं तो हम लोग ऐसे ही खाते हैं। और मैं तो थोड़ा ज़्यादा लोगों के लिए बना रही हूँ तो इसलिए मैं इसमें थोड़ा पानी ज़्यादा ऐड की। अब पानी को, पानी में उबाल आ गया है और मैं इसमें सारे फ्राई किए हुए मछली को इसमें डाल दूँगी। अब सब्ज़ी का कलर देखो कितना टेस्टी लग रहा है देख के ही। तो आप एक बार ऐसे बना के देखो, बहुत ही टेस्टी बनता है ये सब्ज़ी। मछली डालने के बाद आपको ढकना नहीं है, नहीं तो मछली जो है टूट जाएगा, पिघल जाएगा मतलब गल जाएगा। सो मैं अब धनिया पत्ता काट के डाल दूँगी इसमें। धनिया पत्ता को डाल के आप पाँच मिनट तक इसे बॉईल करिए। मछली और धनिया पत्ता डाल के कम से कम पाँच दस मिनट तक आपको बॉईल करना है धीमी आंच में, ताकि इसमें धनिया पत्ता का जो स्वाद है वो धनिया पत्ता का स्वाद इसमें आ जाए अच्छी तरह से। और पाँच दस मिनट तक पका लीजिए, उसके बाद गैस को ऑफ़ कर दीजिए और दो तीन मिनट तक आप इसे ढक के ही रखिए। देखो मेरा सब्ज़ी बन के तैयार है, कितना टेस्टी है सब्ज़ी। फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दे, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन बटन को दबा दे। So thank you.